तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप अपने Laptop में किसी भी ऐप को डाउनलोड करना चाहते हैं तो कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले तो यहां पर देख सकते हैं कि मैंने बहुत सारे ऐप को डाउनलोड कर रखा है। तो यहां पर देख सकते हैं कि मैंने गूगल क्रोम को डाउनलोड कर रखा है, यूट्यूब को डाउनलोड कर रखा है, व्हाट्सअप हो गया, खान सर का एप्लीकेशन हो गया, उसके बाद फिजिक्स वाला ऐप हो गया, उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि बहुत सारा यहाँ पे एप्लीकेशन डाउनलोड कर रखा है, ठीक है। अगर आप इस तरह से एप्लीकेशन को डाउनलोड करना चाहते हैं तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Laptop में इस तरह से ऐप को डाउनलोड कर सकते हो और वो भी बिल्कुल आसानी तरीका से। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा, आपके लिए इसी तरह के वीडियो लेकर के आते रहता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए मैं आपको बता देता हूं कि आप अपने Laptop में किसी भी ऐप को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको तीन ऐसे तरीके बताने वाला हूं जिससे कि किसी भी ऐप को आप डाउनलोड कर सकते हो Laptop में बिल्कुल आसानी तरीका से। तो पहला ट्रिक में सबसे पहले आपको गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है। अब जैसे ही ओपन करिएगा, ओपन करने के बाद मैं इसे बड़ा कर लेता हूं। उसके बाद यहां पर आपको प्रोफाइल के बगल में बहुत सारे डॉट देखने को मिलेंगे और यहां पर देख सकते हैं कि लिखा हुआ भी आ रहा है कि गूगल ऐप्स, ठीक है। तो मैं जैसे ही यहाँ पे क्लिक करता हूं तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि यूट्यूब हो गया, उसके बाद प्ले स्टोर हो गया, ठीक है। तो मैं यहाँ से प्ले स्टोर को ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करता हूं तो क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कि प्ले स्टोर ओपन हो चुका है। अब ओपन होने के बाद अब यहाँ से आप किसी भी ऐप को डाउनलोड करना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं कि लीडो हो गया, कैरम हो गया, उसके बाद यहाँ पे बहुत सारा देखने को मिलता है, ठीक है। और मैं यहाँ पे एक चीज़ सर्च कर लेता हूँ, जैसे कि व्हाट्सअप मुझे डाउनलोड करना है तो मैं यहाँ से व्हाट्सअप सर्च कर देता हूँ, ठीक है। अब जैसे मैं यहाँ पे सर्च किया तो सर्च करने के बाद देख सकते हैं कि व्हाट्सअप तो आ चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं इसे जैसे ही क्लिक करता हूँ तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन तो दिया जाता है, लेकिन आप यहाँ से डाउनलोड नहीं कर सकते हो, ठीक है। मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर ये गलत तरीका बताते हैं लोग, बहुत सारे लोग बताते हैं, लेकिन ये गलत तरीका है, ठीक है। यहाँ से आप डाउनलोड नहीं कर सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कि ये रिलोड हो रहा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि रिलोड होके यहाँ से कट गया, ठीक है। यानी कि ये वाला जो ट्रिक है वो फॉलो नहीं करेगा, ठीक है। अब दूसरा ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। मैं यहाँ से इसे न्यू टैब ओपन कर लेता हूँ और इसे यहाँ से कट कर देता हूँ, ठीक है। और दूसरा ट्रिक में आपको कुछ नहीं करना है, सबसे पहले उस ऐप को सर्च करना है। जैसे कि मुझे व्हाट्सअप डाउनलोड करना है तो मैं यहाँ से व्हाट्सअप सर्च कर देता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ से व्हाट्सअप ऐप को ओपन कर लेता हूँ, जैसे कि व्हाट्सअप डाउनलोड फॉर विंडो 10 कर देता हूँ। अब जैसे यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। जैसे कि व्हाट्सअप डाउनलोड हो गया, इस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर दूसरा तरीका काम करेगा, यहाँ पर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है, मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ, ठीक है। अब जैसे मैंने क्लिक किया तो क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कि कोई भी ऐप आपको डाउनलोड करना हो तो ऑफिशियल साइट पर जाकर के आप डाउनलोड कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं।
अब तीसरा ट्रिक जो बताने वाला हूँ वो बहुत काम का ट्रिक होने वाला है। तो तीसरा ट्रिक को आप फॉलो करिएगा और बहुत सारे लोग भी करते हैं, तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो उसके लिए सबसे पहले कि आप लैपटॉप में ही एक माइक्रोसॉफ्ट स्टोर दिया जाता है, तो वहां से जाकर के डाउनलोड कर सकते हो। तो उसके लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको यहाँ पे विंडो का ऑप्शन देखने को मिलेगा, स्टार्ट का बटन, तो इस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करिएगा तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे ओपन हो जाएगा और ओपन होने के बाद देख सकते हैं कि लैपटॉप में ही ये ऑप्शन दिया जाता है माइक्रोसॉफ्ट स्टोर, तो इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। अब क्लिक करने के बाद क्या होता है कि यहाँ पे आपको बहुत सारे ऐप देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे जो भी ऐप आप चाहते हो डाउनलोड करना वो आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर आपको दिखाने वाला हूँ, ठीक है। और यहाँ से डाउनलोड भी होगा, जैसे कि आप मोबाइल में यूज करते हो प्ले स्टोर, वैसे ही होता है लैपटॉप के लिए माइक्रोसॉफ्ट स्टोर, तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि देख सकते हैं नेटफ्लिक्स हो गया, उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि हॉट स्टार था, उसके बाद देख सकते हैं कि व्हाट्सअप हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, Telegram हो गया। यहाँ पे बहुत सारा ऐप देखने को मिलेगा। अगर गेमिंग करना चाहते हैं तो गेमिंग के लिए भी ऐप दिया गया है, तो यहाँ से आप बिल्कुल आसानी तरीका से डाउनलोड कर सकते हो। तो ये वाला मैं डाउनलोड करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि मुझे व्हाट्सअप करना है, ठीक है, तो मैं व्हाट्सअप पर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। अब जैसे मैंने क्लिक किया तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि ओपन हो चुका है और ओपन होने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि इंस्टॉल का यहाँ पे गेट का ऑप्शन देखने को मिल गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि बहुत सारा फोटो देखने को मिल जाएगा, यानी कि आप लैपटॉप में व्हाट्सअप यूज करिएगा तो कैसा देखने को मिलेगा, यहाँ पर देख सकते हो स्क्रीनशॉट दिया गया है, ठीक है। तो आप बिल्कुल आसानी तरीका से आप इसे यूज कर सकते हो। और ये जो है वो लैपटॉप का अपना प्ले स्टोर होता है माइक्रोसॉफ्ट स्टोर, तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो बस आज के लिए इतना ही। और ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और साथ ही अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा। आपके लिए इसी तरह के वीडियो लेकर के आते रहता हूँ।